हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आप ही के अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% quality of free education kindergarten से लेकर क्लास ट्वेल्व तक। अगर आप लोग cbse बोर्ड से हैं तो आप लोगों के लिए तो Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल है, लेकिन अगर आप लोग हिंदी मीडियम से हैं तो घबराने की कोई भी बात नहीं है, क्योंकि आप लोगों के लिए भैया Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जैसे हमारा Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल है ना, वैसे ही हमारा Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल है। हिंदी मीडियम चैनल में आपको मिल जाता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक वही क्वालिटी वाइज और वही फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में, with coverage UP board, Delhi board, Bihar board, Rajasthan board और आपका प्यारा प्यारा एमपी बोर्ड। इतना ही नहीं, यहाँ पे आपको मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो और बढ़िया बढ़िया नंबर भी लेके आ सकते हो। और अगर आप हमारे ई बुक्स या E-Notes अवेल करना चाहते हैं तो उसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। तो थोड़ा एक बार जल्दी से आ जाइए, देख लेते हैं करना क्या है। आज हमें करना है class 9th mathematics circles नाम का एक चैप्टर चल रहा था, याद आ रहा है? याद आ रहा है, जो कि चैप्टर नंबर 9 था, ये भी याद होगा। चलो, इसमें आज हम बात करने वाले हैं एक्सरसाइज 9.3 में क्वेश्चन नंबर 5 से लेकर क्वेश्चन नंबर 8 तक, मतलब 5 हो जाएगा आज, 6 हो जाएगा, 7 हो जाएगा, 8 हो जाएगा, और क्या चाहिए सर जी, इतना काफी है। चलिए, तो पहला पहला जो आज का सवाल है वो है फिफ्थ क्वेश्चन, और फिफ्थ क्वेश्चन देख लेते हैं कि हमसे कहना क्या चाहता है। आ जाओ, आपके पास बोल रहा है कि ए बी सी और डी चार पॉइंट से एक सर्कल पर, दिख ही रहा होगा कि ए बी सी और डी चार पॉइंट से एक ही सर्कल पे, ए सी और बी डी इंटरसेक्ट कर रहे हैं पॉइंट ई पर, सच that angle B E C 130। देखो आपके पास क्या बोल रहा है कि जो ए सी है और जो बी डी है ये विद इन द सर्कल क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं ई पॉइंट पे, सच that आपको बता दिया कि बी ई सी 30 डिग्री का है। ये रहा बी ई सी, ये रहा बी ई सी और ये कितने का है, 30 डिग्री का है। चलो ठीक है, और एंगल ई सी डी कितना है, 20 डिग्री का है। ई सी डी ये वाला एंगल कितने का है, 20 डिग्री का है, 20 डिग्री का। आपको फाइंड करना है एंगल बी ए सी कितना है, आपको फाइंड करना है कि ये वाला जो एंगल है बी ए सी ये कितने का है। सर जी ये तो बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा क्वेश्चन। मैंने बोला मुश्किल नहीं है, बहुत ही ज्यादा सड़ा सा क्वेश्चन, आसान सा क्वेश्चन है, हो जाएगा, टेंशन बिल्कुल मत लेना, हो जाएगा। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, जल्दी से बात कर लेते, हो जाएगा। एंगल बीईसी कितना सर जी, एंगल बीईसी तो है 130 डिग्री। अच्छा, एंगल ईसीडी कितना सर जी, जो एंगल ईसीडी है वो तो है 20 डिग्री, 20 डिग्री का। चलो ये भी हो गया। बीएसी निकालना है, निकाल लेंगे। अच्छा, मेरे दिमाग में एक चीज चल रही है, सिंस बीडी आपके पास एक लाइन है क्या? देखो देखो देखो, खुद समझो खुद समझो, ये जो बीडी है ये आपके पास एक लाइन जैसा नजर नहीं आ रहा, सर जी लाइन है, और तो और ये क्या हो जाएगा सर जी, ये तो एक रे हो जाएगा। अगर ये बीडी एक लाइन है और ईसी अगर एक रे है तो दो एडजेसेंट एंगल बनते हुए नजर आ रहे हैं, एक तो ये और दूसरा ये, तो इन दो एडजेसेंट एंगल का सम कितना हो जाएगा 180 डिग्री, सिंपल सी बात है। चलो अब यहां पर आपको अच्छे तरीके से यहां पर बताना पड़ेगा उनको कि आप करना क्या चाह रहे हो। तो यहां पर लिखना since BD is a line segment, BD क्या है, एक लाइन सेगमेंट है, ठीक है, और ईसी क्या है, एक रे है, और ईसी एक रे, या चलो इसको छोड़ दो, बीसी आपके पास एक लाइन सेगमेंट है, तो एंगल बीईसी, मैंने बोला एंगल बीईसी प्लस एंगल कौन सा वाला, सीईडी प्लस एंगल सीईडी मिला के टोटल कितना हो जाएगा 180 डिग्री। ब्रैकेट में रीजन क्या दोगे सर जी, एडजेसेंट एंगल प्रॉपर्टी। नहीं नहीं, एडजेसेंट एंगल प्रॉपर्टी नहीं होती, ये दोनों लीनियर पेयर में आएंगे। काय में, लीनियर पेयर। देखो ना, ये एक और दूसरा ये, और ये एक लाइन पे, इसलिए लीनियर पेयर बोल रहे हैं हम लोग। तो हमें मेन मोटिव है कि हम लोग पहले ये निकाल लें, ताकि हम लोग ये निकाल लेंगे, कैसे ना कैसे करके निकाल लेंगे। आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा है कि ये वाला जो एंगल है बीएसी, ये आएगा कैसे? अब मेरा दिमाग समझो भाई, हम लोगों ने ये वाला एंगल निकाल लेंगे अभी 180 डिग्री कंसीडर करके। अब ये वाला एंगल है, ये वाला एंगल है, तो ये वाला एंगल आ जाएगा, जो ये वाला एंगल होगा वो इस वाले एंगल के बराबर होगा। Angles in the same segment, angles in the same segment are equal. बस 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 बस, समझ गए आप लोग, पूरा क्वेश्चन ले गए साथ में, है ना। चलो पूरा क्वेश्चन ले गए। अब जल्दी से हम लोग ये बोल देते कि सर जी ये तो होगा लीनियर पेयर एक्सियम से, लीनियर पेयर एक्सियम से। और ये चीज जैसे ही आपने बोल दी तो बीईसी तो हमारे पास है सर 130 डिग्री, और तो और ईसीडी मतलब सीईडी आपके पास नहीं है, और ये टोटल मिला के कितना हो जाएगा 180 डिग्री। अब मैंने बोला एंगल सीईडी कितना आ जाएगा, बोले सर ये तो आ जाएगा 50 डिग्री का। चल जैसे ही आपके पास ये हो गया, जैसे ही आपके पास ये हो गया कि एंगल सीईडी आपको मिल गया 50 डिग्री का, अब आप जल्दी से एक ट्रायंगल लगा लो ना ईसीडी। मैंने क्या बोला, अब जल्दी से एक ट्रायंगल लगा लो ईसीडी। तो यहां पे आपने लिखा इन ट्रायंगल ईसीडी। अब ये जो ईसीडी वाला एक ट्रायंगल है, इसमें अब ये सारे एंगल्स का सम कितना हो जाएगा 180 डिग्री, मतलब 50 प्लस 20 50 plus 20 plus angle C D E plus angle E D C भी बोल दो, मिला के टोटल कितना हो जाएगा 180 डिग्री। चलो ये हो जाएगा 70, 70 गया राइट साइड में, तो एंगल ई डी सी आ गया 110 डिग्री का। कितना आ गया जी 110 डिग्री का, ये आ गया 110 डिग्री का। समझ गए क्या? समझ गए। अगर आपके पास ये 110 डिग्री हो गया तो ये वाला कितना हो गया, ये भी तो 110 डिग्री हो गया ना, ठीक है। तो उस हिसाब से मैंने बोला कि यहां पे आपके पास जो एंगल, यहां पे मैंने बोला देयरफॉर एंगल बी ए सी जो है वो, जो एंगल बी ए सी है वो सी डी बी, जो एंगल बी ए सी है ये वाला एक एंगल वो सी डी बी के बराबर हो जाएगा, वो सी डी बी के बराबर हो जाएगा। और टोटल बराबर मतलब कितना 110 डिग्री। रीजन क्या दोगे, angles in the same segment, angles in the same segment are equal, are equal. Simple सी बात है। क्या बोला मैंने, angles in the same segment are equal. ये चीज तो सिंपल सी बात हो गई। तो आपके पास बीएसी भी कितना आ गया 110 डिग्री का आ गया। ये बात आपको बहुत ही ज्यादा अच्छे और बहुत ही ज्यादा बढ़िया और तो और बहुत ही ज्यादा बेहतरीन तरीके से आ गई होगी, है ना। आ गई ना भाई, आ गई, आ गई सर जी, आ गई, एकदम बढ़िया मस्त तरीके से आ गई। अब अगर ये चीज आपको आ गई तो चलो आगे की ओर बढ़ते हैं, रुकना क्यों है, आगे बढ़े ना, आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले आप लोग वीडियो को लाइक क्यों नहीं कर रहे हो यार, ये गलत है, ये गलत है, ये गलत है। आपको इधर मैं अच्छे तरीके से एक एक क्वेश्चन बता रहा हूं, एक एक तरीके से सारी चीजें बता रहा हूं, आप वीडियो को लाइक ही नहीं कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं कर रहे हो, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और तो और कमेंट भी नहीं किया अभी तक कुछ। बहुत ज्यादा गलत बात है, बहुत ज्यादा गलत बात है, ऐसा मत करो। फिफ्थ क्वेश्चन हो गया ना, सिक्स्थ क्वेश्चन के आते आते तक वीडियो को लाइक कर दो जल्दी से। चलो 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 आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर क्या बोल रहा है, यहां पर फिगर नहीं दिया यार, क्या बात है, चलो कोई दिक्कत नहीं, हम बना लेंगे फिगर खुद, हमारे हाथ नहीं है क्या, बना लेंगे हम लोग। एबीसीडी एक साइक्लिक कोऑर्डिनेटर है। देखो अब ये जैसे ही आपके पास साइक्लिक आने लगा है ना, अब आप ये चीज तो समझने लगे हो कि sum of, sum of opposite angles, sum of opposite angles is 180 degree, है ना। मतलब क्या कि अपोजिट एंगल्स का सम कितना है आपके पास 180 डिग्री का है, ठीक है। जिसके डायगोनल से इंटरसेक्ट कर रहे हैं ई पॉइंट पे, एंगल डीबीसी आपके पास 70 डिग्री है, एंगल बीएसी आपके पास 30 डिग्री है। आपको बीसीडी फाइंड करना है। फर्दर, फर्दर मतलब बाद में एंगल बी जो है, angle B sorry एंगल बोल रहा हूं, ए बी बी सी के बराबर है, तो आपको ई सी डी फाइंड करना है। पहले आपको बी सी डी फाइंड करना है, फिर आपको ई सी डी फाइंड करना है। पूरा क्वेश्चन समझा दिया है, अब क्यों ना हम लोग फिगर बना ले। ठीक है, फिगर बना लेते हैं। ए बी सी डी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, चलो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी अंदर ही बना डालो, जल्दी से जल्दी से बना डालो। ये बनाया हम लोगों ने ए बी सी डी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, जिसके क्या कर रहे हैं, डायगोनल्स इंटरसेक्ट कर रहे हैं, जिसके क्या कर रहे हैं, डायगोनल इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ओ पर नहीं ई पर। ठीक है, ये रहा ई। अच्छा, अब डीबीसी कितना है, 70 डिग्री का है। मैंने क्या बोला, डीबीसी, ये वाला एंगल डीबीसी कितना है, 70 डिग्री का है, 70 डिग्री का है। अच्छा, ये हो जाने के बाद बीएसी कितना है, 30 डिग्री का है। बीएसी कितना है, 30 डिग्री का है। चलो बीएसी कितना है, 30 डिग्री का है। आपको बीसीडी फाइंड करना है, बीसीडी ये पूरा का पूरा एंगल आपको फाइंड करना है, वो बात की बात है। आपको पूरा का पूरा क्या फाइंड करना है, बीसीडी फाइंड करना है। अब ये जो बीसीडी है ये अब आप फाइंड कैसे कर पाओगे वो बताओ, वो बताओ। सबसे पहले तो हमने अच्छे से ले लिया भाई, हमने अच्छे से ले लिया, बोला था ना उसने प्यार से एबीसीडी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, हमने अच्छे से साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल भी बना दिया, और तो फिर उसने डायगोनल्स इंटरसेक्ट कर रहे हैं ई पर, हमने वो भी बता दिया, और तो और सारे एंगल्स भी वहां पर शो कर दिए। ये बात की बात है, ये जो बात है ना, ये बात की बात है, इसको अभी नहीं देखना, इसको अभी मत देखना, ठीक है। अभी सिर्फ क्वेश्चन इतना है हमारे पास, अभी सिर्फ क्वेश्चन इतना है, हमारा मोटिव है हमें बीसीडी फाइंड करना। यार मैंने बोला एक काम हो सकता है, वो एक काम क्या, वो एक काम ये है कि आपको यहां पर कुछ ना कुछ अच्छा सा तो नजर आ रहा है, मुझे पता है। देखो ये रहा आपके पास, ये रहा आपके पास, देखो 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 अभी पता चल जाएगा। ये रहा आपके पास एक सेगमेंट पे बनने वाला एंगल, ठीक है, ये वाला, और तो और ये रहा आपके पास दूसरी सेगमेंट पे बनने वाला एंगल। तो ये जो दोनों सेगमेंट है, है ना, ये जो दोनों सेगमेंट है, ये दोनों सेगमेंट है कि दो एंगल्स हैं सर जी, दो एंगल्स है सेम सेगमेंट पे बनने वाले, ये दोनों एंगल्स सेम सेगमेंट पे बन रहे हैं कि नहीं बन रहे? ये दोनों एंगल्स सेम सेगमेंट पे बन रहे हैं कि नहीं बन रहे? बन रहे हैं। तो angles in the same segment are equal कि नहीं? बिल्कुल सही। मतलब ये जो 70 है तो ये भी 70 हो गया, सिंपल सी बात है। जो एंगल सीबीडी है या जो भी इसको बोल रहे हो डीबीसी बोल रहे हो, तो डीबीसी अगर 70 है तो डीएसी भी तो 70 है। रीजन क्या? रीजन सर जी हो जाएगा कि angles in the same segment are equal. तो उस हिसाब से आप अब अच्छे से इसको ले लेना, ले लिया, या फिर मैं इसको ऐसे ही रहने दूं ताकि अच्छे से आपको समझ में आ जाए। समझ में आ रहा है ना इससे? ठीक है, तो मैंने उसको, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने उसको ऐसे ही रहने दिया। अब मैंने यहां पे लिखा सोल्यूशन। सोल्यूशन में सबसे पहले तो मैंने लिखा कि मुझे गिवन है एक चीज कि ए बी सी डी मेरे पास क्या है, ए बी सी डी मेरे पास एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। ए बी सी डी क्या है, एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। और भी सारी चीजें मैं लिखता गया, जैसे मेरे पास एंगल डीबीसी दिया हुआ है, डीबीसी दिया हुआ है कितना 70 डिग्री का दिया हुआ है। ये गिवन वाली सारी चीजें अच्छे से लिखना। और बीएसी दिया हुआ है 30 डिग्री का। चलो ये सारी चीजें मैंने लिखी। अब मैंने जो बोला वो ये बोला कि जो आपके पास एंगल डीपीसी है ये वाला, जो आपके पास एंगल डीबीसी है ये वाला, वो डीएसी ये वाले एंगल के बराबर है। समझो बात को, जो आपके पास एंगल डीबीसी है वो आपके पास एंगल डीएसी के बराबर है, और टोटल मिला के ये लोग कितने हो जाएंगे 70 डिग्री, दोनों 70 डिग्री। रीजन बिहाइंड क्या, रीजन क्या होगा कि आपके पास, अ, जो क्या है angles, angles in the same segment, angles in the same segment are equal. Same segment पे बनने वाले एंगल है ना, तो angles in the same segment are equal तो होंगे। सिंपल सी बात है क्या, सिंपल सी बात है। उस हिसाब से आपके पास ये वाला एंगल कितना हो गया, 70 डिग्री का हो गया। अब अगर आपके पास ये पूरा एक एंगल आ गया है, है ना, ये पूरा एक एंगल अगर आपके पास आ गया 100 डिग्री, तो आपके पास ये वाला एंगल फाइंड करना है, हो जाएगा। यार मैंने सुना है, मैंने सुना है कि एबीसीडी तो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। अगर एबीसीडी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है तो इनके sum of opposite angles is 180 degree. Simple सी बात है। चल मतलब कि since ABCD is a cyclic quadrilateral, लिखो लिखो लिखो, since ABCD is a cyclic quadrilateral, cyclic quadrilateral, तो क्या हो जाएगा, तो आपके पास जो एंगल ए है प्लस एंगल सी है, ये टोटल मिला के 180 डिग्री हो जाएगा। सम ऑफ क्या भैया, opposite angles of a cyclic quadrilateral is 180 degree. ठीक है, लिखूं क्या ब्रैकेट में रीजन लिखूं? चलो ब्रैकेट में रीजन भी लिख दो। Sum of opposite angles of a cyclic quadrilateral, of a cyclic quadrilateral is 180 degree. ठीक है, तो आपके पास ये हो गया 100 और ये हो जाएगा एंगल सी, तो एंगल सी आ जाएगा। देखो ये हो जाएगा 100, ये आ जाएगा एंगल सी, मिला के हो गया 180 डिग्री। तो एंगल सी कितना आ गया सर जी, 80 डिग्री। एंगल सी कितना आ गया, 80 डिग्री। कितना आ गया, 80।
है ना। एंगल सी आ गया आपके पास 80 डिग्री। और यही एंगल सी आपको कौन सा है, यही एंगल सी तो एंगल बीसीडी है। ये जो अगर एंगल सी पूरा आ गया 80 डिग्री का, तो यही तो आपके पास बीसीडी है ना। तो यही मैंने लिख दिया कि एंगल बीसीडी आपके पास आ गया कितना, 80 डिग्री। तो बात एक ही है, ये बात एक ही है। अब आपने बीसीडी तो फाइंड कर लिया, अब आगे बढ़ो। फर्दर ए बी बराबर बीसी है, समझो बात को, ए बी जो है वो बीसी के बराबर है। अच्छा, ए बी बराबर बीसी है तो ईसीडी फाइंड करो। ए बी बराबर अगर बीसी है तो क्या फाइंड करना है, ईसीडी फाइंड करना है। ईसीडी ये वाला एक एंगल फाइंड करना है, हो जाएगा, बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से हो जाएगा। एक काम करो कि इसको पीछे लेके चलो, हो जाएगा, टेंशन वाली बिल्कुल भी बात नहीं है। अच्छा चलो, अब थोड़ी सी ना हम लोग लाइंस में, अ, रब करने की कोशिश कर लेते हैं। अगर हो गई तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं हुई तो कोई दिक्कत ही नहीं है। बहुत बढ़िया हो गई, ठीक है, ठीक है। और अब इसको भी थोड़ा भाई साहब को हटा दो यार। चलिए भाई साहब थोड़ा साइड हट जाइए आप, और आप भी हट जाइए। क्यों? क्योंकि अब जो हमें फाइंड करना है वो फाइंड करना है ये ईसीडी। क्या फाइंड करना है? ईसीडी फाइंड करना है। <clears throat> ईसीडी, ईसीडी, ईसीडी बोल रहा है ना, ईसीबी क्यों ले रहा हूं मैं, ईसीडी, ये वाला एंगल फाइंड करना है। हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा। जो उसने बोला है, जो उसने बोला है, उसने बोला है कि ए बी और तो और बी सी बराबर है। यहां पर बोला ना ए बी और बी सी बराबर है। अगर ए बी और बी सी आपस में बराबर है तो अब आप इससे क्या बोल सकते हो सर? अब हम इससे ही बोल सकते हैं कि अगर ए बी बी सी के बराबर है तो इधर का ये जो अपोजिट एंगल है, सुनना समझना और अच्छे से देखना, जो आपके पास, जो आपके पास अगर ए बी बी सी के बराबर है तो जो आपके पास ये वाला एंगल है ये इस एंगल के बराबर हो जाएगा। भाई सिंपल सी बात है, आप कौन से वाले ट्रायंगल में ध्यान देना है? आपको ध्यान देना है ये वाले एक ट्रायंगल में, आपको ध्यान देना है सिर्फ और सिर्फ अभी ए बी सी में, ठीक है। यहां पर लिख रहा हूं तो इन ट्रायंगल एबीसी, एबीसी वाले ट्रायंगल में, एबीसी वाले ट्रायंगल में सुनना समझना और अच्छे से देखना, ए बी बराबर बीसी है, हाँ, ए बी बराबर बी सी है। तो मैंने बोला तो जो आपके पास एंगल बी ए सी है, तो जो आपके पास एंगल बी ए सी है वो एंगल बी सी ए, जो आपके पास एंगल बी ए सी है वो एंगल बी सी ए के बराबर हो जाएगा। और रीजन क्या होगा? रीजन यही होगा सर जी कि ये हो जाएगा 30 डिग्री का। और रीजन क्या होगा? रीजन यही होगा कि आपके पास ये दोनों साइड्स इक्वल है, देखो ना ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल है, तो आपके पास ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल हो जाएगा। रीजन कि sir ji angle opposite to equal sides are equal. भाई ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल है, ये वाली साइड के अपोजिट ये वाला एंगल, ये वाली साइड के अपोजिट ये वाला एंगल, दोनों बराबर। रीजन क्या? Angles opposite to, angles opposite to equal sides are equal, angles opposite to equal sides are equal. तो BAC और BCA आपके पास टोटल मिला के कितना हो गया? 30 हो गया। अच्छा ये हो गया आपके पास 30। यार अभी थोड़ी देर पहले तो, थोड़ी देर पहले तो हम लोग BCD फाइंड करके आए, थोड़ी देर पहले तो हम लोग BCD फाइंड करके आए। अच्छा BCD मतलब ये पूरा कितना? 80 डिग्री का। यार अगर ये पूरा 80 है, ये पूरा 38, तो ये कितना होगा? 50 डिग्री ना। अच्छा तो लिखना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, लिखना तो पड़ेगा कि आपके पास जो एंगल BCA है, ठीक है, आपके पास जो BDC है, समझो अभी आप लोगों ने क्या फाइंड किया, अभी आप लोगों को जो फाइंड करना है वो तो हो जाएगा। आप समझो जो आप लोगों के पास BCD है, उस BCD को, ये जो आपके पास पूरा एंगल BCD है, इसको आप क्या लिख सकते हो? इसको आप लिख सकते हो BCA और ACD। सिंपल सिंपल क्या लिख सकते हो? चलो BCA नहीं लिखो तो BCE लिख दो, BCA लिख दो या BCE लिख दो, जो लिखना है वो लिख दो, ठीक है। और यहां पर आपको इसमें प्लस करना होगा, ये BCA ये वाले एंगल और ECD, कौन सा? ECD ये वाला एंगल। अच्छा भैया BCD तो अभी पीछे निकाल के आए, BCD तो अभी पीछे निकाल के आए, क्या बोला मैंने? BCD तो अभी पीछे निकाल के आए, कितना आया? 80 डिग्री, ठीक है। और BCA तो अभी ऊपर निकल गया है 30 डिग्री, और तो और ECD, सर जी वही तो चाहिए है, वही तो चाहिए है यार, ECD तो वो मांग रहा है ना हमसे, ECD तो वो मांग रहा है, वो आ जाएगा। अब ECD कितना आ गया? सिंपल सी बात है, देयरफॉर एंगल ECD बराबर आ जाएगा आपके पास 50 डिग्री, कितना? 50 डिग्री का। सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है। अगर ये आपके पास आ गया तो जल्दी से आप देख लो इसको, और फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग अच्छे तरीके से, मस्त तरीके से, बढ़िया तरीके से आगे बढ़ेंगे।
आसान लग रहा है कि नहीं लग रहा? सर जी बहुत ही ज्यादा आसान है ये तो, ये जो चीज है ना ये तो आपके पास बहुत ही ज्यादा आसान है। अगर ये सारी चीजें आसान है तो अच्छे से वीडियो को लाइक क्यों नहीं कर रहे हो? ये तो गलत है ना, अच्छे से लाइक करना चाहिए। चलो सर लाइक कर देंगे, टेंशन मत लो, टेंशन मत लो सर जी, बिल्कुल लाइक कर देंगे। अब आपको बोल रहा है एक अच्छा सा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ। ये जो क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, अब ये आपसे क्या कहना चाह रहा है वो समझो। अगर आपके पास डायगोनल्स एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, अच्छा सुनो दिमाग में बैठा लो कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, चलो टेंशन मत लो, मैं ही बार बार लिख देता हूं कि जो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होता है ना, इसमें दिमाग में आपको बिठाना चाहिए ये बात कि sum of opposite angles of a cyclic quadrilateral is 180 degree, is 180 degree. अच्छा, तो आपके पास डायगोनल्स एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के क्या है, डायमीटर्स है। क्या बोल रहा है, जो डायगोनल्स है ना साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के, वो डायमीटर्स है सर्कल के। अच्छा, through the vertices of, of the quadrilateral prove that it's right angle triangle. ठीक है, आप ओ राइट एंगल ट्रायंगल बोल रहा हूं, सॉरी सॉरी सॉरी, पता नहीं क्या हो रहा है आज मेरे को। राइट एंगल ट्रायंगल नहीं, आपको प्रूव करना है कि वो एक रेक्टेंगल है। ठीक है, चलो समझो बात को। हमें बनाना पड़ेगा सबसे पहले तो एक सर्कल, और सर्कल के डायमीटर से आपका क्या बनाना पड़ेगा, एक क्वाड्रिलेटरल। वो क्वाड्रिलेटरल क्या है, साइक्लिक है। अब आपको प्रूव करना है कि वो जो क्वाड्रिलेटरल आपने फॉर्म किया है वो क्या है, वो आपके पास एक रेक्टेंगल है। हो जाएगा, टेंशन वाली तो बिल्कुल भी बात ही नहीं लेनी है। आ जाओ, सबसे पहले है कौन, ये रहा। मैं कोशिश कर लेता हूं, अगर नहीं बनेगा, यकीन नहीं था, यकीन नहीं था बन जाएगा, पर बन गया। माना थोड़ा बहुत आड़ा टेढ़ा बना है, पर इतना तो चल जाएगा। लो भैया, इसका क्या नाम है, डायमीटर है सर, थोड़ी रिस्पेक्ट तो देनी पड़ेगी ना, डायमीटर है ये, भाई साहब भी डायमीटर है। अच्छा, डायमीटर के साथ साथ ये क्वाड्रिलेटरल के डायगोनल्स भी हैं, ये क्वाड्रिलेटरल के डायगोनल्स भी हैं, तो और इज्जत देने की बात है। ठीक है, ठीक है। ये रहा ए, ये रहा बी, ये रहा सी, ये रहा डी, और तो और ये रहा आपके पास ई, और ये रहा किशोर सर। ठीक है, ठीक है। अब आपको क्या प्रूफ करना है, अब आपको प्रूफ करना है कि ये एक रेक्टेंगल है। अच्छा, अब भाई आपको दिमाग तो ये चलाना आना चाहिए कि सर अगर हमें इसको एक रेक्टेंगल प्रूफ करना है तो हमें क्या बताना पड़ेगा कि इसकी अपोजिट साइड्स क्या है, इक्वल है। ठीक है, सबसे पहली बात कि इसकी अपोजिट साइड्स इक्वल है, और तो और एक एंगल 90 डिग्री का है, हमें यह बताना पड़ेगा। रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी होती है ना ये तो।
तभी जाके आप इसको प्रूफ कर पाओगे, अदरवाइज नहीं कर पाओगे। सबसे पहले क्या आएगा, गिवन आएगा। अब गिवन में क्या बोल रहा है, गिवन में आपको पास बोल रहा है कि ABCD, यहां पर देख लेना, ABCD is a cyclic quadrilateral, ABCD is a cyclic quadrilateral, और तो और AC और BD, AC और BD आर डायगोनल्स। ठीक है, ठीक है, इसका रूल खत्म हो गया। चलो अब यहां पर लिखना ऑल्सो AC बराबर BD, रीजन क्या, are the diameters of the circle, diameters of the circle with centre E, with the centre क्या, E। ठीक है, अब जो हमें प्रूव करना है तो यहां पर लिख देता हूं टू प्रूफ। यार अगर इसको एक रेक्टेंगल प्रूफ करना है तो AB को CD के बराबर बताना पड़ेगा, AB को CD के बराबर बताना पड़ेगा, BC को AD के बराबर बताना पड़ेगा, BC को AD के बराबर बताना पड़ेगा, और एक एंगल आपको, एक एंगल आपको 90 डिग्री का बताना पड़ेगा। एक एंगल ए बोल दिया 90 डिग्री का बताना पड़ेगा। अगर एक एंगल 90 हो गया तो सारे 90 हो जाएंगे, वो इसलिए क्योंकि ये आपके पास एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, वो भी मैं आपको आखिरी में बता दूंगा कि कैसे। पर बात तो ये आ रही है कि अब हम करें कैसे, अब हम इन दोनों को, इन मतलब इस पूरे ABCD को कैसे प्रूफ करें कि ये एक रेक्टेंगल है। तो मैंने बोला कि अब आप ना अच्छे तरीके से एक काम करो, वो काम ये करो कि सबसे पहले आप एक ये वाला ट्रायंगल ले लो, ठीक है, ठीक है सर जी, जैसा आप बोलोगे वैसा होगा, और एक ये वाला एक रेक्टेंगल ले लो। सर जी रेक्टेंगल नहीं बोलो, ट्रायंगल बोलो, दोनों ट्रायंगल है। मैंने बोला हाँ सॉरी, दोनों आपके पास क्या है, ये दोनों आपके पास ट्रायंगल है। अब यहां पर अगर हम लोगों ने इन दोनों को ट्रायंगल कह दिया है तो दोनों को ले लो, और दोनों को लेने के बाद आप इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करो। कॉन्ग्रुएंट ये प्रूफ कैसे होंगे, ये कॉन्ग्रुएंट ऐसे प्रूफ होंगे क्योंकि जितना आपके पास AE है उतना ही आपके पास EC है, इक्वल रेडाई, क्या बोलोगे, इक्वल रेडियस है ना। अच्छा, और तो और जितना आपके पास ये ED है उतना आपके पास ये EB है, इक्वल रेडियस, फिर से इक्वल रेडियस। और तो सर ये वाला जो एंगल होगा ना वो इस वाले एंगल के इक्वल होगा। कैसे बोले सर, वाह वाह सर वाह वाह वाह, क्या भैया वाह सर वाह, मतलब क्या, मतलब वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। अच्छा तो ये जो दोनों ट्रायंगल आपके हो गए, ये side angle side congruency criteria से क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट हो गए। समझो बात को, कौन कौन से ट्रायंगल की बात कर रहा हूं, एक तो ये वाले ट्रायंगल की और एक ये वाले ट्रायंगल की। ये दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए। कौन से कौन से वाले, ये वाला, ये वाला, इस वाले के, ये वाला, इस वाले के, क्या हो गया, कॉन्ग्रुएंट हो गया। अगर ये कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो गया तो ये वाली ये वाली जो आपके पास साइड है वो इस वाली साइड के क्या हो जाएगी, बरोबर हो जाएगी। रीजन क्या सर जी? अरे मैंने बोला सीपीसीटी दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए तो सीपीसीटी से क्या हो गया, दोनों आपके बराबर हो गए। अच्छा, अब जरा सा अच्छे तरीके से इसको क्या कर लो, काम कर लो। यहां पर अच्छे तरीके से क्या कर लो, काम कर लो। आ जाओ प्रूफ लिखते हैं। क्या करो, प्रूफ लिखो। अब प्रूफ लिखने के बाद जल्दी से ट्रायंगल्स को ले लो और अच्छे से इसको प्रूफ कर डालो। तो सर ले लिया, कौन कौन सा triangle, in triangle A E B और कौन सा वाला ट्रायंगल, और ट्रायंगल सी ई डी। अब इन दोनों ट्रायंगल में आपने क्या बोला, ए ई बराबर है ई सी के। क्या बोला, इस वाले ट्रायंगल का जो ए ई है वो उस वाले ट्रायंगल ई सी के बराबर हो गया। रीजन क्या, रीजन लिखना है इक्वल रेडाई। रीजन क्या दोगे, रीजन दोगे इक्वल रेडाई। अच्छा, और इस वाले ट्रायंगल का जो ईबी है वो इस वाले ट्रायंगल ईडी के बराबर है। ईबी बराबर ED. Reason sir ji same to same, equal radii, equal radii. अच्छा, उसके बाद फिर हमने बोला कि इस वाले ट्रायंगल में जो एंगल ए ई बी है वो इस वाले ट्रायंगल में ट्रायंगल सी ई डी के बराबर है। मतलब क्या, मतलब एंगल ए ई बी बराबर एंगल सी ई डी। और रीजन क्या बोलोगे, वाह सर वाह, मजा आ गया सर, मजा आ गया, वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो उस हिसाब से triangle A E B, triangle A E B is congruent to triangle C E D. देखो यहां से बोलना है ए ई बी ये वाला एक ट्रायंगल, ए ई बी ये वाला एक triangle is congruent to triangle C E D, C E D, ठीक है, ठीक है। तो यहां लिख देना therefore triangle A E B is congruent to triangle C E D. क्या बोलोगे आप लोग, बोलोगे सी ई डी। और रीजन क्या बोलोगे, रीजन बोलोगे sir ji by side angle side, बहुत ज्यादा पास पास लिख दिया, side angle side congruency rule. कौन सा वाला भैया, देखो ना, एक साइड आई, एक एंगल आया, फिर एक साइड आई, तो side angle side congruency criteria से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए। और अगर ऐसा हुआ, अगर ऐसा हुआ कि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए, समझना समझना समझना, अगर ऐसा हुआ कि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए तो ए बी बराबर क्या हो गया, सी डी हो गया। तो आपके पास so सो आपके पास ए बी बराबर सी डी हो गया। Reason corresponding parts of congruent triangle, A B बराबर कितना हो जाएगा, सी डी हो जाएगा बाय सीपीसीटी। अच्छा, अब मैंने बोला कि अब उसी तरीके से आपको एक ट्रायंगल लेना है ये वाला, और तो और एक ट्रायंगल लेना है ये वाला, और तो और एक ट्रायंगल लेना है ये वाला। इन दोनों ट्रायंगल को भी आपको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना पड़ेगा। आ जाओ जल्दी से कर लेते हैं। इन ट्रायंगल, ठीक है, अब यहां पर मैं सिमिलरली करके लिख देता हूं। Similarly triangle AED, triangle AED is congruent to triangle, सुनो, AED is congruent to triangle CEB, CEB। और रीजन क्या हो जाएगा यहां पर, रीजन हो जाएगा by same to same side angle side congruency criteria से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए। और हमने बोल दिया फिर कि AD बराबर कितना हो जाएगा BC, AD बराबर इस वाले ट्रायंगल का AD बराबर हो जाएगा BC के by CPCT corresponding parts of congruent triangle. अब देखो पहली चीज तो आपने क्या प्रूफ कर डाली, पहली चीज तो आपने प्रूफ कर डाली कि ये आपके पास सीपीसीटी से बराबर है। कौन सा वाला, ये आपके पास सीपीसीटी से बराबर। दूसरा आपने ये भी आपने बराबर बता दिया, मतलब आपने क्या बताया, एबीसीडी के बराबर है, एबीसीडी के बराबर है। अच्छा, एबीसीडी के बराबर जो हमें प्रूफ करना था कर दिया। बीसीएडी के बराबर है, चलो ये भी प्रूफ हो गया। लेकिन एंगल ए को 90 कैसे प्रूफ करें, तो मैंने बोला आ जाओ, उसके लिए भी मेरे पास रास्ता है, आ जाओ बता दूंगा, टेंशन मत लो, ठीक है, टेंशन मत लिया करो किसी भी काम के लिए। बहुत ज्यादा आसान है ये सारी चीजें रे, बहुत ही ज्यादा आसान है, हो जाती है। अब समझो, अब मैंने आपको ये बोला कि आपको सिर्फ और सिर्फ एक छोटी सी चीज देखनी है और उस छोटी सी चीज से आप लोग क्या बता दोगे, इसको आसानी से बता दोगे कि एक एंगल 90 डिग्री का है। देखो ये आपके पास सेमी सर्कल है क्या, ये आपके पास एक सेमी सर्कल है, है सर। और सेमी सर्कल पे अगर आपके पास एक ट्रायंगल बन रहा है, सेमी सर्कल में अगर आपके पास एक ट्रायंगल बन रहा है तो उस ट्रायंगल का एंगल कितना होगा जी? <laughs> बताओ बताओ बताओ। अगर आपके पास, अगर आपके पास सेमी सर्कल में एक ट्रायंगल बन रहा है तो ये वाला एंगल कितना होगा, 90 डिग्री का होगा। Reason behind angle in the semi circle, क्या बोलना है, angle in the semi circle uh is a right angle. क्या बोलना है, angle in a semi circle is a right angle, angle in a semi circle is a right angle हो जाएगा। देयरफॉर आपके पास एक चीज और, तो यहाँ पर आप लोग क्या बोल दोगे, एंगल डी ए बी, यहाँ पर आप लोग बोल देना एंगल ए कितना directly 90 degree, reason angle in a semi circle, angle in a semi circle is a right angle, angle in a semi circle is a right angle. अच्छा, और अगर आपके पास ये वाला एंगल राइट एंगल हो गया, मतलब 90 डिग्री का हो गया, तो आप लोग क्या बोलोगे, therefore ABCD is a rectangle हो गया, हो गया ना, या फिर हेंस लगा देना। एबीसीडी क्या हो गया आपके पास, एक रेक्टेंगल हो गया। देख लो आपने प्रूफ तो कर ली सारी चीजों को, हमने सारी चीजों को प्रूफ तो कर लिया, तो एबीसीडी तो एक रेक्टेंगल हो ही जाएगा। सिंपल सी बात है, बहुत ज्यादा सिंपल सी बात है। तो ये वाला आपके पास एक मस्त सा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ हो गया। ओवर राइटिंग हटा देता हूं, जो भी मैंने लिखा है वो हटा देता हूं, बाकी अब आप देख लो, ले लो स्क्रीनशॉट अगर लेना है तो अच्छे तरीके से, बढ़िया तरीके से। बाकी आपको सारी चीजें मस्त तरीके से आ तो गई हैं, ये बात तो मैं बोलूंगा। हो गया, आ गया, चलो अब आपके पास है क्वेश्चन नंबर एट। ये क्वेश्चन नंबर एट आप लोग सबसे पहले तो ट्राई करो और अच्छे तरीके से खुद देखो, एक बार अच्छे तरीके से खुद देखो, ट्राई करो इसको। किया, ट्राई किया, हाँ सर ट्राई किया। अब थोड़ा बहुत किशोर सर आप बता दो, मैंने बोला चलो आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर आपको बोल क्या रहा है, क्वेश्चन नंबर एट का कहना है कि अगर आपके पास नॉन पैरेलल साइड्स एक ट्रेपेजियम की इक्वल है तो आपको प्रूफ करना है कि वो साइक्लिक है। मतलब क्या? मतलब सर जी बहुत ज्यादा सिंपल सी बात है, कोई भी दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। सबसे पहले तो क्या करोगे आप लोग, बनाओगे इसका फिगर, ठीक है। अच्छा, ये बनाया सबसे पहले हम लोगों ने एक ट्रेपेजियम। ट्रेपेजियम की खासियत जानते ही होगे आप लोग, क्यों नहीं, बहुत अच्छे से, है ना, कि ट्रेपेजियम में आपके पास, ये थोड़ा ट्रेपेजियम मेरे को अच्छे से नहीं लग रहा, इस ट्रेपेजियम में जो आपके पास नॉन पैरेलल साइड्स है वो इक्वल है, तो आपको प्रूफ करना है कि एक साइक्लिक है। अच्छा चलो आ जाओ, फिगर को ले लिया हम लोगों ने राइट साइड में हमेशा की तरह, और इसको नामकरण कर दिया हमने ए बी सी, और तो और ये भाई साहब हो गए हमारे पास डी। क्वेश्चन के हिसाब से नॉन पैरेलल साइड्स इक्वल है भाई, ये वाली और ये वाली साइड इक्वल है क्वेश्चन के हिसाब से, तो आ जाओ गिवन लिख लेते हैं। गिवन में क्या ही लिखोगे कि सर एबीसीडी आपके पास एक ट्रेपेजियम है, एबीसीडी एक ट्रेपेजियम है, ठीक है, इन विच जिसमें ए बी पैरेलल है सी डी के, ए बी पैरेलल है किसके? A B parallel C D के, और ए डी भी पैरेलल है बी सी के, और ए डी बराबर है बी सी के, पैरेलल नहीं है, ए डी बराबर है बी सी के, वो तो नॉन पैरेलल साइड से ना। अच्छा, अब यहां पर हमने जो बोला वो चौंकाने वाली बात थी। वो कौन सी वाली बात थी? वो चौंकाने वाली बात थी। हमने बोला कि हम लोग डी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हैं which is perpendicular to A B, और सी से भी एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर रहे हैं which is perpendicular to same A B. ठीक है, मैंने क्या बोला? मैंने बोला कि यहां पे मैंने परपेंडिकुलर डाल दिया, एक तो डाल दिया पी और दूसरा डाल दिया क्यू। मतलब मैंने डी से एक परपेंडिकुलर डाला DP which is perpendicular to AB, और तो और CQ which is perpendicular to मेरा एबी। यहां पे कंस्ट्रक्शन का काम हुआ है, ठीक है, ठीक है, कंस्ट्रक्शन का काम हुआ है। लेकिन सर उससे भी पहले आप ये तो बताओ कि हमें प्रूफ क्या करना है। आपको प्रूफ करना है कि वो साइक्लिक है, कि ये जो ट्रेपेजियम है ये क्या है आपके पास एक साइक्लिक है। मतलब साइक्लिक का मतलब क्या कि सर जी उसके अपोजिट एंगल्स को हमें बराबर शो करना पड़ेगा। मतलब angle A plus angle C, सुनना, angle A plus angle C को आप 180 डिग्री प्रूफ कर दो, या तो फिर एंगल बी को प्लस एंगल डी को आप 180 डिग्री प्रूफ कर दो। अगर इन दोनों में से कुछ भी आपने शो कर दिया, अगर angle A plus angle C बराबर 180 या angle B plus angle D बराबर 180, तो आप लोग इसको बहुत आसानी से क्या बोल दोगे कि ए बी सी डी जो आपके पास एक ट्रेपेजियम है वो साइक्लिक है। ठीक है, अब हम लोग आए और हमने ये सोचा कि हम एक काम करते हैं, हम लोग दो क्या ले लेते हैं, दो ट्रायंगल ले लेते हैं। अच्छा कौन कौन से, बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, एक तो ये वाला, एक तो ये वाला, और दूसरा कौन सा, दूसरा आपके पास ये वाला। ये दोनों क्या ले रहे हैं हम लोग, ये दोनों ट्रायंगल ले रहे हैं। अब इन दोनों ट्रायंगल में, इन दोनों ट्रायंगल में बहुत ज्यादा ध्यान से आपको समझना है कि हमें इक्वल या तो फिर बोलते ना कि बराबर क्या क्या दिया, हमें इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना हमारा मोटिव है। मैंने बोला कि ये जो आपके पास एडी है ये इस बीसी के बराबर है, पहली चीज मिल गई, चलो बहुत अच्छा। यार ये तो हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है ना, मतलब ये 90 डिग्री का है। अच्छा अगर ये 90 है तो ये भी 90 है, और अगर ये 90 है तो ये भी 90 है। चलो दूसरी भी कॉमन चीज मिल गई हमें। और क्या है हमारे पास, और हमारे पास ये वाला जो डीपी है ये इस सीक्यू के बराबर है, ये वाला जो डीपी है ये इस सीक्यू के बराबर है। तो दोनों ट्रायंगल आपके कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। रीजन, कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया वो आपको बताना है, वो क्या करना है वो अब तो आपको बताना है जी। यहां पर कंस्ट्रक्शन का काम करना पड़ेगा, और कंस्ट्रक्शन क्या करना है, कंस्ट्रक्शन करना है ड्रॉ डीपी जो कि परपेंडिकुलर है एबी के, और हमने क्या किया, और हमने ड्रॉ किया सी क्यू, और हमने ड्रॉ किया सी क्यू जो कि परपेंडिकुलर है एबी के। अच्छा, डीपी परपेंडिकुलर है एबी के और सी क्यू भी परपेंडिकुलर है एबी के, ये चीज हो गई। अब मैंने बोला आपको कि अब यहां पर हम लोग दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने जा रहे हैं, ठीक है। तो यहां पे लिखा मैंने अच्छे से प्रूफ, और प्रूफ में मैंने आपको बोला इन ट्रायंगल कौन सा वाला, in triangle DAP, in triangle DAP और एक ट्रायंगल कौन सा वाला, CQB, DAP हो गया और CBQ बोल दो। इन दोनों ट्रायंगल में AD, देखो इसका AD इसके BC के बराबर है। मैंने क्या बोला, मैंने बोला AD बराबर BC। रीजन क्या सर जी, इक्वल, ये चीज तो गिवन है कि उसकी नॉन पैरेलल साइड्स बराबर है। अच्छा, अब आप लोग क्या बोलोगे, अब आप लोग बोलोगे डीपी, या तो फिर एक एंगल लेना है तो एंगल ले लो, एंगल डीपीए, एंगल डीपीए बराबर एंगल CQB, और इसमें क्या रीजन दोगे, 90 डिग्री। अच्छा ठीक है, क्योंकि आपने पैरेलल ड्रॉ किया ना, परपेंडिकुलर ड्रॉ किया ना, DP is perpendicular to AB और CQ is perpendicular to AB, तो 90 90 ईच। अच्छा, उसके बाद फिर आपने बोला डीपी बराबर CQ, क्या बोला, डीपी बराबर CQ। अब सुनो, ये जो चीज है ये कैसे बराबर होगा, इसमें क्या लिखोगे, देखो जब दो पैरेलल साइड्स होती है तो उनके बीच की दूरी बराबर होती है, the distance between two parallel sides are equal, ठीक है, distance between two parallel sides are equal, सिर्फ इतना सा लिख देना, डिस्टेंस बिटवीन दो parallel sides, distance between two parallel sides. तो उस हिसाब से आपके पास ट्रायंगल डीएपी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा to the triangle CBQ, CBQ। लेकिन ये चीज होगी कैसे सर जी, ये चीज तो होगी राइट एंगल हाइपोटेनस साइड से, राइट एंगल हाइपोटेनस साइड से, आरएचएस कॉन्ग्रुएंसी रूल से। कहां से, आरएचएस कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया से। और अगर ऐसा हुआ, अब सुनो भाई, अब बहुत ज्यादा ध्यान से सुनो, अगर ऐसा हुआ तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर, और तो और ये वाला एंगल ये वाले एंगल के बराबर। रीजन क्या, रीजन सर जी सीपीसीटी। रीजन क्या दोगे, रीजन दोगे सीपीसीटी। तो एंगल ए बराबर हो जाएगा एंगल बी के, एंगल ए बराबर हो जाएगा एंगल बी के, और एंगल एडीपी एंगल, सो ये हो गया, और एंगल एडीपी बराबर हो जाएगा एंगल BCQ के। ये दोनों चीजें, ये दोनों की दोनों चीजें बराबर हो गई by corresponding parts of congruent triangle से। ये दोनों चीजें बराबर हो गई by corresponding parts of congruent triangle से। मेरे को एक बात बताओ, अगर ये 90 है तो मेरे को ये भी पता है कि ये भी 90 है, सिंपल सी बात है। अच्छा, और ये दोनों साइड इक्वल है, अच्छा, तो मेरे हिसाब से ये वाली साइड इसके इक्वल है। और अगर ये सारी सब कुछ ऐसा हो रहा है तो आपको तो मैं सिंपल सा बस इतना बोलूंगा, अगर ये 90 है तो ये भी 90 ही होगा। ये बात आपको पता है कि नहीं पता? पता है। और अगर ये 90 है तो ये भी 90 होगा, ये भी 90 होगा। इसका मतलब PQCD क्या है? एक रेक्टेंगल है। अच्छा, अब मैंने बोला कि आप इस एडीपी में अगर 90 को ऐड कर दोगे तो आपके पास पूरा एंगल डी आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? सिंपल है सर। और अगर आप इस बीसीक्यू में, इस बीसीक्यू में, इस बीसीक्यू में अगर 90 को ऐड कर दोगे तो आपके पास यहां पर ये पूरा एंगल आ जाएगा, एंगल सी। मैंने बोला इसी में, इसी में आप दोनों साइड ऐड करो 90 को। मैंने क्या बोला? मैंने सिंपल सी आपसे बात कही कि यहां पे, यहां पे add 90 degree both the sides. आपने क्या करा? आपने दोनों साइड पे 90 डिग्री को ऐड किया। जैसे ही आपने दोनों साइड पे 90 डिग्री को ऐड किया, यहां पर खेल बदल गया। यहां पर खेल क्या बदला कि एडीपी में 90 को जोड़ दिया। मैंने क्या बोला? आपने एडीपी को 90 में जोड़ दिया, ठीक है, और ये बराबर हो जाएगा किसके? बीसीक्यू में 90 को ऐड कर दिया। एंगल बीसीक्यू में भी आपने 90 को जोड़ दिया। किसको जोड़ दिया भैया? 90 को जोड़ दिया। चलो आ जाओ, थोड़ा सा ना इधर देखते हैं इस चीजों को, इन चीजों को थोड़ा सा इधर देखते हैं। <clears throat> अब मैंने बोला कि आपके पास एडीपी में जब आपने 90 को ऐड किया, एडीपी में जब 90 ऐड किया तो आपके पास एंगल डी हो गया। क्या हो गया? एंगल डी हो गया। चलो बीसीक्यू, बीसीक्यू में ये वाले में जब 90 को ऐड किया तो पूरा एंगल सी हो गया, तो पूरा कितना हो गया? एंगल सी हो गया। भाई सिंपल सी मुझे एक बात लगी, अब आपका पास, आपका पास यहां पर दो रिलेशन आ गए, कौन कौन से? एक तो यार sir ji angle D angle C के बराबर हो गया और एक एंगल ए एंगल बी के बराबर हो गया। सिंपल सा लगा क्या? सिंपल सा लगा, बहुत ज्यादा आसान लगा। अब ये जो दोनों चीजें आपके पास आ गई, सुनना समझना और अच्छे से देखना, अगर ये दोनों चीजें आपके पास आ गई तो अब तो लग गया खेल। अब तो क्या लग गया? अब तो लग गया खेल। अब ये खेल कैसे लगा वो समझो। आपको ये बात बहुत अच्छे से पता है कि एबीसीडी आपके पास क्या है? एक ट्रेपेजियम है। सुनना समझना और अच्छे से देखना, आपके पास यहां पर क्या है? एबीसीडी क्या है? एक ट्रेपेजियम है। भाई अगर ये एक ट्रेपेजियम है तो हमें जो चीज प्रूफ करनी है वो ये है कि अपोजिट एंगल्स का सम 180 डिग्री शो करना है। कर देंगे, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। मैंने सिंपल सी आपको ये बोली, since ABCD एक ट्रेपेजियम है। चलो, अगर ABCD एक ट्रेपेजियम है तो उसके सारे इंटीरियर एंगल्स का सम 360 डिग्री होगा। क्यों? क्योंकि वो ट्रेपेजियम एक तरीके का क्वाड्रिलेटरल भी तो हुआ, वो जो ट्रेपेजियम है वो एक तरीके का क्वाड्रिलेटरल भी तो हुआ। तो हमने बोला sir angle A plus angle B plus angle C plus angle D बराबर 360 डिग्री। रीजन क्या? रीजन ये लिखना कि A B sum of angles in a quadrilateral is 360 degree. Sum of angles in a quadrilateral is 360 degree. अच्छा भाई, एंगल ए की जगह पे अगर मैं बोलूं कि एंगल ए ही लिखने दो, एंगल ए की जगह पे एंगल ए ही लिखो, ठीक है, ठीक है। और तो और एंगल ए की जगह पे एंगल ए ही लिखो, कोई भी दिक्कत नहीं है। और तो और एंगल बी की जगह पे भी एंगल ए लिख सकता हूं, सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है। तो एंगल बी की जगह पे भी मैंने क्या लिख दिया, एंगल ए को ही लिख दिया। एंगल सी की जगह पे एंगल सी लिखो और एंगल डी की जगह पे, एंगल डी की जगह पे हम लोग एंगल सी लिख सकते हैं। अरे अभी तो प्रूफ करके आए हैं, एंगल डी की जगह पे हम लोग एंगल सी लिख रहे हैं बराबर 360 डिग्री। ये सारी चीजें कैसे हो रही हैं? ये सारी चीजें ऐसे हो रही हैं क्योंकि आपके पास जो एंगल ए था वो एंगल बी के बराबर है, और तो और जो आपके पास एंगल डी था वो एंगल सी के बराबर है, तो ये चीज हो गई। अच्छा, एंगल ए और एंगल ए दो गुना of angle A, angle C और एंगल सी आपके पास दो गुना ऑफ एंगल सी बराबर 360 डिग्री। टू कॉमन निकाल लो, अंदर बचेगा angle A plus angle C is equals to 360 degree, और तो और angle A plus angle C is equals to 180 degree. Simple सी आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि अगर आपके पास sum of opposite angles, sum of opposite angles अगर 180 डिग्री हो रहा है, मतलब ABCD क्या है, देयरफॉर ABCD is cyclic. ठीक है, trapezium ABCD is cyclic, trapezium ABCD is cyclic. और अगर ये हुआ तो ऐसा मत सोचना कि सर इसमें अपोजिट एंगल्स ए और सी को ही तो आपने, ए और सी को ही तो आपने 180 शो किया, what about B and D. तो ऐसा मत बोलना, ऐसा मत बोलना वरना मुझे गुस्सा आ जाएगा, मुझे गुस्सा आ जाएगा तो फिर मैं क्या करूंगा पता है ना, हाँ प्रूफ करके दिखा दूंगा। आ जाओ भाई, ये चीज तो समझ ही गए हो कि आपके पास angle A plus angle B plus angle C plus angle D बराबर कितना, 360 डिग्री। इसी का यूज करना है, इसी का यूज करना है, लो इसी का ही यूज करना है। यहां पर angle A plus angle B plus angle C plus angle D बराबर 360 डिग्री होता है, होता है। Angle A plus angle C को 180 लिख सकता हूं। मैंने किसको बोला? एंगल ए और एंगल सी, एंगल ए और एंगल सी, एंगल ए और एंगल सी को मैंने लिख दिया 180 degree plus angle B plus angle D बराबर 360 डिग्री। तो angle B plus angle D बराबर 180 डिग्री हो गया प्रूफ। लो हो गया प्रूफ। ऐसा मत बोलना यार, है ना, ऐसा मत बोलना कि सर जी आपने अपोजिट एंगल्स में ए और सी को कर दिया, बी और डी को तो किया ही नहीं। अरे वो आसान है, वो तो ऑटोमेटिकली हो जाएगा, इसलिए नहीं किया। ये चीज आपको अच्छे से आ गई क्या? सिंपल था। चलो एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट लेना तो बनता है, एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट लेना तो बनता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया क्या? हाँ सर ले लिया, आसान सा तो क्वेश्चन था। अब अगर ये क्वेश्चन आसान था तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, बस हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। टेंशन वाली तो कोई बात ही नहीं है। आपको ये फिफ्थ करना था, फिफ्थ हो गया, सिक्स्थ करना था, सिक्स्थ हो गया, सेवेंथ करना था, सेवेंथ हो गया, एट्थ करना था, एट्थ भी हो गया। स्क्रीनशॉट दिलवाऊं क्या सारे के? चला जाओ ये जल्दी से, अगर आप लोगों ने नहीं लिया स्क्रीनशॉट तो ये था फिफ्थ क्वेश्चन हो गया, ये था सिक्स्थ क्वेश्चन, ये भी हो गया, ये था आपके पास सिक्स्थ का और पार्ट, ठीक है, ये हो गया आपके पास सेवेंथ क्वेश्चन, ये हो गया आपके पास एट्थ क्वेश्चन। क्लियर है? चलो हो गया सर, हो गया। आज के लिए इतना ही था। I hope आपको सारी चीजें अच्छे से बढ़िया तरीके से समझ में आई होंगी। और मेरा तो ये कहना है कि क्यों ही नहीं आएंगी यार, हमारे Magnet Brains का एक ही बढ़िया वाला इंटेंशन है कि आप लोगों को तो अच्छे तरीके से क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करना है, वो भी वो भी वो भी बिल्कुल एकदम फ्री और किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। क्योंकि हमारे पास दो तरीके के टॉप कोर्सेज हैं, एक तो इंग्लिश मीडियम और दूसरा हिंदी मीडियम। अगर आप लोग cbsE बोर्ड इंग्लिश मीडियम से तो आप लोगों के लिए तो यही वाला चैनल है जिसमें आप अभी पढ़ ही रहे हो। इस चैनल की खासियत यह है कि ये वही चैनल है जिसको आपने अभी तक सब्सक्राइब करके नहीं रखा। भाई ऐसे कैसे काम चलेगा और कब तक काम चलेगा? जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, अगर सारी चीजें फ्री में मिल रही हैं तो सब्सक्राइब करने में क्या जा रहा है। आपको प्लेलिस्ट के ऑप्शन में आप जैसे ही जाएंगे ना तो यहाँ पे आपको सारे ही टीचर के, सारी क्लासेस के, सारे सब्जेक्ट के, सारे चैप्टर के, सारे टॉपिक्स के भी सब टॉपिक्स के वीडियोस एकदम अरेंज्ड फॉर्मेट में मिल जाएंगे। पहली चीज, आप कम्युनिटी के ऑप्शन में जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा Magnet Brains का अपडेट। आप हमारे लाइव सेशंस को अटेंड कर सकते हो भैया, आप हमारे शॉर्ट्स वीडियोस देख सकते हो जिसमें हम लोग टिप्स और ट्रिक्स को शेयर करते हैं, आप हमारे रेगुलर वीडियोस यहाँ पे देख सकते हो, आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, ग्रैब E-Notes के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां से आप हमारे E-Notes अवेल कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप हमें फॉलो कर सकते हो Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। E-Notes या ई बुक्स अगर अवेल करने हैं तो उसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दिया गया है। अगर आपका कोई दोस्त यार या कोई भी रिश्तेदार अगर हिंदी मीडियम से और वो पढ़ना चाह रहा है तो आप उसे बताइए Magnet Brains Hindi medium channel के बारे में।
जैसे हमारा Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल है ना, वैसे ही हमारा Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल भी है। हिंदी मीडियम चैनल में आपको मिल जाता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक वही क्वालिटी वाइज और वही फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में विद कवरेज। देखो दिल्ली बोर्ड हो गया, बिहार बोर्ड हो गया, यूपी बोर्ड हो गया, एमपी बोर्ड हो गया, राजस्थान बोर्ड हो गया। हमारे कुछ और भी टॉप कोर्सेज है जिसका नाम है वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह एक ही चीज बोलूंगा मेरे दोस्त कि पढ़ाई करते रहे, वो बहुत ज्यादा जरूरी है। Bye bye.